कि असलाव अनिकूम खुशाम दीद कैसे आप सब चलेंजी आज मैं जट पड बनाना सिखा रही हूं अच्छा मैं घर के लिए बच्छों के लिए बना रही थी स्नेक्स तो मैंने कर चलो मैं थोड़ा सापको भी दिखा देती हूं यह मैंने हाफ चैस्पीस ले लिया है चिकन निकाल लिया ताकि इसका बस उपर कर जो चेंज होता है पिंग कलर से वह थोड़ा वाइडिश वाइट में आ जाए ठीक है बस निकाल के गरम पानी में दाल के फॉरा निकाल लिया मैंने इसको ठीक है और फिर मैंने यहां पे हाफ ही शिम्बला मेर्च और एक समझें आधे अधिया नमक और वन टीश्पून भरके काली मिश्य ले लिए और वन एना हाफ टीश्पून सुय सोस यह सब चीजे में चिकन में दाल के इसको पीस लोंगी ठीक है और फिर हम वांटोन बनाएंगे उसको फिलिंग करेंगे पट्टी में और इसको शेव देंगे वांटोन इसको आप डबल कर सकते हैं को यह आपके उपर हैं मुझे बस अभी फ्रेश थोड़े से बनाएं थे तो मैंने कर चलो मैं आपको इसकी रसेपी भी हाथो हाथ दिखा देती हूं ठीक है यह देखें यह मैंने इसका मिक्स्र बना लिए ठीक है जो चेकन का मैंने था और अब यह मेरे पास पट्टियां बड़ी दी तो मैंने इसको चकोर काट लिए हैं देखें मैं इनको अब अलग कर दूंगी यह साइज है ठीक है अब हम इसको फिल करेंगे और फिर हम इसको बनाएंगे यह मैं इसमें फिल करूंगे कि जितना पॉर्शन आपको चाहिए आपने फिल किया यह मैंने आटी का पेस्ट है यह चार तरफ इसके लगाए है इसको मिला के और फिर हम इसको बॉन टॉन की शकल दे देंगे जैसे हम बनाते हैं कि यह देखें इसको पहले दर से इसको इससे मिला देगे यह हमारे बन गए ओं ठीक है इसी तरीके से यह सारे में बना लूंगी जितने मिक्चर में यह बन जाएंगे इसको फॉर्ण करेंगे इसको फ्राय करेंगे इसको फ्राय होगे इसको निकाल वहीं हैं इसनेक्स के दावर बच्चे बड़े शॉक से खाते हैं यह देखें वांटॉन थैयार हो चुके हैं खागित दें बहुत ही मज़गे हैं आप लोग भी घर में बनाएं खाएं बच्चों को खिलाएं ठीक है यह देखें अब मैं मिलूंगे आपके साथ अग्ली रेसिपी में तब तक के लिए अला आपिस